नमस्कार, news4nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ रश्मि। बिहार में अपराधी बेलगाम हो चुके हैं और यही वजह है कि दिन दहाड़े या रात के अंधेरे में कई ऐसे कारनामे हैं जो बिहार में अपराधियों की तरफ से किए जा रहे हैं। खासकर अपराधियों को किसी भी बात का कोई डर नहीं है और यही वजह है कि क्या आम क्या खास, हर किसी पे अपराधियों का जो तांडव है वो देखने को मिल रहा है। ऐसे में एक और बड़ी घटना सामने आई है जिसमें बिहार के पूर्व विधानसभा अध्यक्ष के भाई पे अपराधियों ने हमला करते हुए उनके घर पे बम फेंक दिया। जहां आपको बताएं कि बम फेंकने के बाद अपराधी वहां से भाग निकले। ऐसे में पूरे इलाके में जो है अफरा तफरी मच गई और लोग भी वहां पे भयभीत हो गए। ऐसे में क्या कुछ तस्वीर बिहार के दानापुर से निकलकर सामने आई है, किस तरह से बेखौफ अपराधियों ने पूर्व विधानसभा अध्यक्ष के भाई के ऊपर ये हमला किया है, इसकी पूरी जानकारी आपको देते हैं। बता दें कि बेखौफ अपराधियों ने शुक्रवार की देर रात दानापुर के I S colony में पूर्व विधानसभा अध्यक्ष उदय नारायण चौधरी के भाई विजय नारायण चौधरी के घर पर बम विस्फोट कर सनसनी फैला दी। बम फटने की आवाज पूरे कॉलोनी के लोगों ने सुनी। जब तक लोग अपने घरों से निकलते, अपराधी वहां से भाग चुके थे। बम फोड़ने से घर की दीवार चटक गई है। गनीमत रही कि हमले में कोई हताहत नहीं हुआ। घटना की सूचना पर पहुंची पुलिस मामले की जांच में जुट चुकी है। इसके साथ ही बताया गया है कि I S colony में पूर्व विधानसभा अध्यक्ष उदय नारायण चौधरी के भाई निवासी विजय नारायण चौधरी का घर है। शुक्रवार की रात विजय नारायण चौधरी अपने अधिवक्ता पुत्र विनेश कुमार चौधरी के साथ दरवाजे के बाहर ही जो है वो खड़े थे वहां पे। तो वहीं रात करीब नौ बज के चालीस मिनट पे एक युवक पैदल वहां पे टहलते हुए आया और गेट के पास खड़ा हो गया। किसी से फोन पर अचानक बातचीत भी करने लगा। इस दौरान फोन पर किसी ने विजय चौधरी के पास पहुंचने की बात कही। इस बात को पिता पुत्र दोनों ने ही सुना। इस बीच उक्त व्यक्ति ने ज्यों ही पॉकेट में हाथ डाला, उसे देख दोनों दौड़कर घर के अंदर भाग गए। दोनों को भागते देख उस व्यक्ति ने बम फेंका जो दीवार पर जा लगी। बम फटने से दीवार चटक गई है। आशंका है कि हमले के लिए अपराधियों ने जर्दा के डिब्बे में बम बनाया था। शक है कि अपराधी स्थानीय रहे होंगे। इसके साथ ही पूर्व विधानसभा अध्यक्ष उदय नारायण चौधरी ने बताया है कि वे राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग के पूर्व सदस्य हैं और उनके पुत्र विनेश चौधरी patna हाईकोर्ट में अधिवक्ता है। बम फटने से परिजन से लेकर आसपास के लोग भी दहशत में आ गए हैं। घटना को लेकर तरह तरह की अटकलें भी लगाई जा रही है। बम फटने की खबर मिलते ही ए एस पी सैयद इमरान मसूद वहां पे पहुंचे, पुलिस बल के साथ वो वहां पे पहुंचे और छानबीन में जुट गए। ऐसे में ए एस पी का कहना है कि केस दर्ज कर मामले की जांच करके और अपराधियों को गिरफ्तार करने का आदेश दानापुर पुलिस को दे दिया गया है। हमले में संलिप्त अपराधियों को जल्द ही गिरफ्तार भी कर लिया जाएगा। तो बता दें कि ये जो घटना है वो बिहार के दानापुर में हुई है, जहां पे पूर्व विधानसभा अध्यक्ष उदय उदय नारायण चौधरी के घर पे ये जो हमला है वो अपराधियों की तरफ से किया गया, जिसमें अपराधी वहां से भाग निकलते हैं, जिसके बाद पुलिस की तरफ से ये आश्वासन दिया गया है कि जल्द ही उन अपराधियों को गिरफ्तार कर लिया जाएगा और केस जो है वो दर्ज कर लिया गया है। ऐसे में कई तरह की बातें कही जा रही है और कहा यह भी जा रहा है कि कोई व्यक्ति जो जान पहचान का हो उसी के द्वारा ये काम किया गया है। ऐसे में देखने वाली बात होती है कि छानबीन में क्या कुछ जानकारी सामने आती है। लेकिन अगर हम बिहार की बात करें तो बिहार में लगातार इस तरह की आपराधिक घटनाएं देखने को मिल रही है। अलग अलग बिहार के ऐसे जिले हैं जहां पे दिन दहाड़े हत्या और गोलीबारी चलाई जाने की जो सूचना है वो लगातार देखने को मिल रही है। ऐसे में एक और बड़ी घटना बिहार के दानापुर से देखने को मिली है, जहां पे पूर्व विधानसभा अध्यक्ष उदय नारायण चौधरी के भाई पे ये जो हमला है वो अपराधियों की तरफ से किया गया है। फिलहाल के लिए इतना ही। ज्यादा अपडेट के लिए आप बने रहिए news4nation के साथ। नमस्कार।